hello friends, स्वागत है आपका Examitra यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो में हम Class 12th Hindi महत्वपूर्ण nibandh देखने वाले हैं, जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, मैंने आपको इंग्लिश में इंपॉर्टेंट ऐसे बता दिया है, तो उस वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहां से जाकर आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। आज के इस वीडियो में हम हिंदी के महत्वपूर्ण nibandh देखने वाले हैं कि कौन कौन से nibandh आपको पढ़कर जाना है, याद करके जाना है अपने Board Exam में। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, ठीक है ना। वीडियो को पूरा कंप्लीट जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो nibandh आपको याद करके जाना है अपने बोर्ड परीक्षा में वो है कोरोना वायरस पर। कोरोना वायरस पर nibandh जो है फ्रेंड्स वो आपके एग्जाम में आपसे जरूर पूछेगा, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये nibandh. और अभी तो आप जानते हैं कोरोना काल ही चल रहा है, ठीक है ना, तो इसीलिए कोरोना वायरस पर तो nibandh जरूर से ही पूछेगा। तो इसलिए आपको कोरोना वायरस पर nibandh एकदम बेहतरीन तरीके से याद करके जाना है। इसके सिवा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। कोरोना वायरस का nibandh एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ जरूर आपके एग्जाम में पूछेगा, है ना। तो सबसे पहला nibandh कोरोना वायरस। अब सेकंड nibandh देखते हैं कि कौन सा आपको याद करना है। तो सेकंड, प्रदूषण की समस्या तथा समाधान। प्रदूषण पर nibandh जरूर पूछता है कि प्रदूषण की समस्या बताइए और तथा समाधान। तो प्रदूषण पर भी nibandh आपको एकदम बेहतरीन तरीके से याद करके जाना है अपने एग्जाम में, ठीक है। चलिए अब तीसरा देख लेते हैं। तीसरा जो आपको याद करके जाना है वो है जनसंख्या वृद्धि पर, ठीक है ना। अभी आप तो देख ही रहे हैं कि कितनी ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि हो रही है हमारे देश में, तो जनसंख्या वृद्धि पर जो nibandh है वो भी पूछता है आपसे। वैसे तो जो भी सारे मैं आपको nibandh इस वीडियो में बताऊंगी फ्रेंड्स वो आपको एकदम अच्छे से याद करके जाना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो आपकी एग्जाम के लिए। अगर आप चाहते हैं कि आपको अपने एग्जाम में पूरे मार्क्स मिले nibandh में, तो जो भी मैं आपको इस वीडियो में nibandh बताऊंगी वो आप याद करके जाइएगा, है ना। उसमें से एक या दो या फिर हो सकता है कि सारे ही पूछ दे, लेकिन एक जरूर पूछेगा उसमें से, ठीक है। हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ कि एक जरूर पूछेगा, तो इसलिए आप याद करके जाइएगा। चलिए अगला देख लेते हैं। अगला है भारत में बेरोजगारी की समस्या। अब जब जनसंख्या बढ़ेगा तो बेरोजगारी की समस्या तो उत्पन्न होगी ही ना। तो देखिए जनसंख्या वृद्धि पर तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है कि याद करके आपको जाना ही है। साथ ही में भारत में बेरोजगारी की समस्या, इस पर भी nibandh पूछेगा, पूछ सकता है ये, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना। तो भारत में बेरोजगारी की समस्या, इस पर भी आपको एकदम बेहतरीन तरीके से nibandh याद कर लेना है, ओके। अगला जो लास्ट है फ्रेंड्स वो है विज्ञान वरदान या अभिशाप। विज्ञान वरदान या अभिशाप, इस पर भी एकदम अच्छे से आपको nibandh याद करके जाना है। तो ये जो पांचों मैंने बताया आपको फ्रेंड्स, ये पांचों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। एकदम बेहतरीन तरीके से आपको इन पांचों ही nibandh को याद कर लेना है। इसमें से एक जरूर पूछेगा और अगर पूछेगा तो आप उसे अच्छे से लिख कर आएंगे, जिससे आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये थे पांच वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हिंदी के लिए nibandh जो कि आपको याद करके जाना है। इन पांचों को ही अच्छे से याद कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स आपके मन में बहुत बार ये क्वेश्चन आता है कि nibandh जो है वो लिखने का तरीका क्या है, कैसे लिखे nibandh जिससे कि आपको फुल मार्क्स मिल जाए। तो इस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगी जिससे कि आपको पता चल जाए कि जो nibandh है वो कैसे लिखें। मतलब एक बार आप तरीका जान जाएंगे ना तो कोई भी nibandh आपसे पूछे आप उसे लिख लेंगे, ठीक है ना। तो तरीका जाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो उस पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगी, आप देख लीजिएगा।
और बाकी इंग्लिश में जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट ऐसे बताया है कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट ऐसे आपको याद करके जाना है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वीडियो जाकर देख लीजिएगा, है ना, वो वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके इंग्लिश बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और Examitra यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Examitra यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिएगा, जिससे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओके, और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के पास, ताकि वो भी इस वीडियो को देख सकें। और कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर कमेंट में इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना हो या फिर या फिर हिंदी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना हो या फिर Class 12 की किसी भी सब्जेक्ट से कोई रिलेटेड क्वेश्चन पूछना हो तो कमेंट में जरूर पूछिएगा, ठीक है, कमेंट में जरूर पूछिएगा। बाकी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा वीडियो को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।